हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस Revision लेक्चर के सेशन में। आज हम लोग रिवाइज करने जा रहे हैं CA Inter Company Law का एक चैप्टर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारा पिछला वीडियो Revision का नहीं देखा हुआ है जिसमें मैंने dividend and accounts of the company chapter को रिवाइज किया है, तो उस वीडियो को पहले देखिए और फिर इस वीडियो पे जंप कीजिए, ठीक है। तो आज का जो चैप्टर है वो अपना लास्ट चैप्टर है from the CA Inter Company Law, that is audit and auditors, ठीक है। <clears throat> बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है from the exam point of view. इसमें से आपको सवाल बनेगा, मतलब बनेगा, मतलब एक सवाल तो इसके ऊपर आने ही वाला है, ये पकड़ के चलो। मतलब I am talking this as per the experience, as per the past question papers of the ICAI, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ही इत्मीनान से इसको हम लोग रिवाइज करेंगे, ठीक है, ताकि एक भी पार्ट जो है, एक भी पॉइंट जो है वो ना छूटे रिवाइज करने से, ठीक है। चलो, so chapter number 10 audit and auditors ये रहा आपके सामने। आ, ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर में कुल मिला के सेक्शन 139 से लेके सेक्शन 148, ओके, इतने सेक्शंस हमने रिवाइज करने हैं। तो पहला सेक्शन है section 139, that is the appointment of the auditors. अब ऑडिटर के दो प्रकार होते हैं, एक होता है फर्स्ट ऑडिटर और एक होता है सबसीक्वेंट ऑडिटर। कोई भी कंपनी जब इनकॉर्पोरेट होती है तो उसके लिए पहले ऑडिटर अपॉइंट करना बहुत जरूरी होता है, और जैसे ही कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है तो जब हम लोग उस ऑडिटर को अपॉइंट करते हैं तो उस ऑडिटर को हम लोग बोलते हैं फर्स्ट ऑडिटर। तो कंपनी जो है गवर्नमेंट कंपनी है या फिर कंपनी नॉर्मल कंपनी है, इस प्रकार से इस ऑडिटर के क्लासिफिकेशन हो सकते हैं। अगर बात करता हूं मैं any other company, that is a normal company, okay, कौन सी company? Normal company. So normal company की अगर मैं बात करता हूं और नॉर्मल कंपनी का फर्स्ट ऑडिटर मैं अगर देखता हूं तो फर्स्ट ऑडिटर अपॉइंट करने का राइट जो है नॉर्मल कंपनी का वो दिया जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अगले 30 दिन में, यानी कि रजिस्ट्रेशन से इनकॉर्पोरेशन से 30 दिन के अंदर पहला ऑडिटर अपॉइंट करना है। और अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपॉइंट नहीं करते हैं तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या करना है, मेंबर्स को इस बारे में इंफॉर्मेशन दे देनी है। और मेंबर्स क्या करेंगे, विद इन 90 डेज क्या करेंगे, एक ईजीएम बुलाएंगे, that is extraordinary general meeting, और वहां पे इस फर्स्ट ऑडिटर की अपॉइंटमेंट होगी। ओके, मतलब के इनकॉर्पोरेशन के 30 दिन के अंदर, ओके, और अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स फेल होते हैं, if fail then 90 days बोला। अब 90 डेज कहां से, तो यहां से हम लोग लेंगे 90 डेज इनकॉर्पोरेशन से, तो ये कुल मिलाकर हो जाते हैं 60 दिन, ठीक है। सो 30 डेज एंड 60 डेज, तो from the incorporation 30 days board of directors, and if board fails then from the <coughs> from that 30 expiry of 30 day within next 60 days, that is 90 days from the incorporation, आपकी कंपनी का पहला ऑडिटर अपॉइंट होना चाहिए। और ये जो 60 दिन का लिमिट है ये मेंबर्स को दिया जाता है कि मेंबर्स एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग लेके उस ऑडिटर को अपॉइंट करें।
ये जो भी ऑडिटर अपॉइंट होता है फर्स्ट ऑडिटर, वो ऑफिस होल्ड करेगा till the expiry of the first AGM, यानी कि जिस साल भी आपका ऑडिटर अपॉइंट हुआ है, जिस साल भी आपका इनकॉर्पोरेशन हुआ है, उस साल के एजीएम तक, यानी कि आपकी वो पहली एजीएम ही होगी, तो पहली एजीएम के अंत तक आपका वो ऑडिटर एज एन ऑडिटर काम करेगा, बिकॉज उस ऑडिटर, उस एजीएम पे, that is the first AGM पे आपका सबसीक्वेंट ऑडिटर अपॉइंट होगा जो अगले सालों के लिए ऑडिट करेगा। ठीक है, वही अगर मैं बात करता हूं गवर्नमेंट कंपनी, तो गवर्नमेंट कंपनी आपको पता है, गवर्नमेंट कंपनी आपके दिमाग में आती है तो एक का नाम आपके जहन में जरूर आता है, वो है C and AG. What is C and AG? Controller and auditor general of India. तो गवर्नमेंट कंपनी को ऑडिटर अपॉइंट करने का जो राइट है वो दिया जाता है सी एंड एजी को, यानी कि कैग बोलते हैं इसको कॉमनली भाषा में। तो कैग को ये राइट दिया गया है। कैग इनकॉर्पोरेशन के, दैट इज रजिस्ट्रेशन के 60 दिन के अंदर क्या करेगा, फर्स्ट ऑडिटर को अपॉइंट करेगा। अगर कैग पहले 60 दिन में अपॉइंट नहीं कर पाता है तो ये पावर दिया जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को। Board of directors next 30 days में, ओके, नेक्स्ट 30 डेज बोला है, मतलब कि 60 डेज से 30 डेज। यहाँ पे हमने 90 डेज को नेक्स्ट 90 डेज यहाँ पे नहीं लिखा है, इसलिए हमने 30 के बाद 60 लिया, यानी कि 90 फ्रॉम इनकॉर्पोरेशन लिया। वही बिकॉज अगर उन्होंने नेक्स्ट 90 डेज बोला रहता तो 30 प्लस 90 120 हो जाता था, लेकिन यहाँ पे उन्होंने कुछ नेक्स्ट वर्ड इस्तेमाल नहीं किया। कहाँ पे? यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल नहीं किया है, तो ये 90 डेज हम लोग इनकॉर्पोरेशन से लेंगे, लेकिन यहाँ पे 30 डेज क्यों लिख, यहाँ पे स्पेसिफिकली नेक्स्ट 30 डेज लिखा हुआ है, इसलिए हम लोग from the expiry of the 60 days, यानी कि जो 60 दिन मिले हैं किसको, कैग को, गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर अपॉइंट करने के लिए, उसके एक्सपायरी के 30 दिन के अंदर अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास ये पावर है कि वो क्या करे, ऑडिटर को अपॉइंट करे गवर्नमेंट कंपनी का। और अगर ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी फेल हो जाते हैं तो विद इन 60 डेज, अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट 60 डेज बोला है या फिर ओनली 60 बोला है, यहाँ पे ओनली क्या बोला है, 60 डेज, यानी कि विद इन 60 डेज। तो 60 डेज कहाँ से, तो मैं बोलता हूँ 60 days from the expiry of this 60 days, यानी कि पहले 60 दिन के अंदर कैग अपॉइंट करेगा, अगर कैग फेल होता है तो अगले 30 दिन के अंदर कौन अपॉइंट करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपॉइंट करेगा। और 60 दिन यहां से, मतलब कि यहां से कितने हो गए, 30 दिन। Are you getting my point? तो 60, 30 और 30। वाई 30, 60 क्यों नहीं, यहाँ पे 60 विद इन 60 बोला है, तो विद इन 60 कहां से, from the expiry of the time limit given for the CAG. Okay, तो गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर अपॉइंट करने का पहला पावर जाता है कैग के पास। कैग अपॉइंट करता है पहले 60 डेज में from the incorporation, if he fails then next 30 days में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, और फिर नेक्स्ट 30 डेज में that is 60 days from the CAG fails appoint करेंगे members at the EGM, the auditor of the government company, that is the first auditor. <clears throat> उसके बाद एक नोट दिया हुआ है यहाँ पे, <clears throat> government company or any other company owned or controlled directly or indirectly by central government or by state government or governments or partly by central government, partly by one or more state government. मतलब गवर्नमेंट कंपनी का डेफिनेशन यहाँ पे एक दिया हुआ है, ठीक है। तो गवर्नमेंट कंपनी का मतलब क्या होता है वो हमने पिछले लेक्चर पे ही कवर कर लिया, सॉरी मैंने उसको फाउंडेशन पर रिवाइज किया था।
तो वो हमने अभी देखना है, ठीक है। तो माइट बी फाउंडेशन पे आपने इस गवर्नमेंट कंपनी के डेफिनेशन को रिवाइज कर लिया है, ठीक है। अब ये तो होगी फर्स्ट ऑडिटर के बाद। अब बात करते हैं सबसीक्वेंट ऑडिटर के बाद। तो सबसीक्वेंट ऑडिटर को अपॉइंट करने के लिए हमको जाना पड़ता है कहाँ पे, एजीएम में, कहाँ पे, एनुअल जनरल मीटिंग में। If you know annual general meeting के ऑर्डिनरी बिजनेसेस में एक बिजनेस हुआ करता था appointment of the auditor, reappointment of the of the auditor and fixation of the remuneration. तो अगर ये नॉर्मल कंपनी की बात करता हूं, नॉर्मल कंपनी की बात करता हूं, तो नॉर्मल कंपनी में ऑडिटर की अपॉइंटमेंट हमेशा और हमेशा एजीएम में ही होती है, ठीक है। और इसका टेन्योर का कैसा रहता है, <clears throat> आपको पता है कि कंपनीज एक्ट 2013 में आप पांच साल के लिए ऑडिटर हो सकते हो। So the tenure auditor shall hold the office from the conclusion of the meeting, मतलब जिस मीटिंग में उसको अपॉइंट किया गया है उस मीटिंग के कंक्लूजन से अगले सिक्स्थ मीटिंग तक उसका अपॉइंटमेंट रहेगा। यानी कि मान लेते हैं कि कोई ऑडिटर सिक्स्थ मीटिंग पे अपॉइंट हुआ है, सिक्स्थ एजीएम पे अपॉइंट हुआ है, तो सिक्स्थ एजीएम से लेके सात आठ नौ दस ग्यारह, सो इलेवेंथ एजीएम के एंड तक, मान लेते हैं किसी ऑडिटर को ट्वेल्थ एजीएम पर अपॉइंट किया, सो ट्वेल्थ के बाद थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन और सेवनटीन्थ एजीएम के अंत तक वो क्या करेगा, एज एन ऑडिटर काम कर सकता है। हाँ, फर्म के लिए ये फाइव इयर्स के दो क्लॉजेस अवेलेबल है, वो हम लोग बाद में देखेंगे। अब ये समझो कि टेनोर कितना होता है, फाइव इयर्स का टेनोर होता है, यानी कि फिफ्थ सिक्स्थ एजीएम तक, जिस एजीएम पे उसको अपॉइंट किया है उसके बाद सिक्स्थ एजीएम तक वो अपना ऑफिस होल्ड करेगा। वही अगर मैं गवर्नमेंट कंपनी में आता हूं तो गवर्नमेंट कंपनी में एजीएम की राह देखने की जरूरत नहीं है। यहां पर from the start of the financial year within the period of 180 days आपका ऑडिटर अपॉइंट होना चाहिए। और ये ऑडिटर अपॉइंट करता है कौन, कैग। और वो ऑडिटर कब तक ऑडिटर रहेगा, till the conclusion of the AGM, यानी कि जिस साल उसको अपॉइंट किया है उस साल के एजीएम तक अपना ऑफिस होल्ड करेगा, ठीक है। तो मोटा मोटी बात कर ले, अगर मैं बात करता हूं फर्स्ट ऑडिटर की, तो अगर ये गवर्नमेंट कंपनी है या फिर ये नॉर्मल कंपनी है, अगर नॉर्मल कंपनी है तो पहले कितने दिन के अंदर अपॉइंट होगा बोलो, तीस दिन के अंदर। सो तीस दिन के अंदर कौन अपॉइंट करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। और अगर फेल हो जाते हैं तो अगले साठ दिन के अंदर मेंबर्स एट ईजीएम, मेंबर्स कहां पे अपॉइंट करेंगे, ईजीएम में अपॉइंट करेंगे, बिकॉज ये यहां से कितने हो जाते हैं, इनकॉर्पोरेशन से कितने हो जाएंगे, नाइंटी डेज हो जाएंगे, ओके। अगर गवर्नमेंट कंपनी की बात करता हूं तो इनकॉर्पोरेशन के साठ दिन के अंदर सी एंड एजी अपॉइंट करेंगे। If they fails then within next thirty days board of directors appoint करेंगे, and if they also fails then within next again thirty days कौन अपॉइंट करेंगे, मेंबर्स अपॉइंट करेंगे, जो यहां से कितना हो जाता है बोलो, सिक्सटी डेज हो जाता है। क्लियर है। और अगर वही मैं बात सबसीक्वेंट ऑडिटर की बात करता हूं, सबसीक्वेंट ऑडिटर, तो अगर मेरी कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है या नॉर्मल कंपनी है, अगर नॉर्मल कंपनी है तो एट एजीएम अपॉइंटमेंट होगा और टेन्योर रहेगा सिक्स्थ एजीएम तक, जिस एजीएम पे अपॉइंट किया है उसके सिक्स्थ एजीएम पे। और गवर्नमेंट कंपनी की बात करता हूं तो from the start of the financial year, so from the start of किसी भी फाइनेंशियल की स्टार्ट होगी तो उसके अगले 180 दिन के अंदर कैग अपॉइंट करेगा, और इसका जो टेन्योर रहेगा वो बस एक साल का ही रहेगा। टेंटेटिवली अगर मैं टेक्निकली बात करता हूं तो एक साल का ही रहता है, मतलब कि from the conclusion of the AGM, Conclusion of the AGM. Okay, मतलब कि उस साल का एजीएम, यानी कि 18-19 अगर साल है तो 1/4/2018 से लेके 180 दिन के अंदर अपॉइंट करो, और 18-19 की एजीएम मान लेते हैं 30 सितंबर 2019 को उनकी एजीएम हो गई है, तो उस दिन तक वो ऑडिटर रहेगा। क्लियर है पक्का? तो ये रही बात क्या बोलो अपॉइंटमेंट ऑफ द ऑडिटर की। बात करते हैं, आगे आते हैं <clears throat> casual vacancy auditor. Now what is casual vacancy auditor? हो सकता है कि ऑडिटर जिसको हमने अपॉइंट किया है वो मर गया, उसकी डेथ होगी, या फिर वो डिस्क्वालीफाई हो गया, ठीक है, या फिर उसने रिजाइन कर दिया। तो किसी भी हालत में ऑडिटर की जगह तो खाली है कंपनी में, और ऑडिटर की जगह खाली नहीं होनी चाहिए। तो अगर ऑडिटर की जगह खाली नहीं होनी चाहिए तो उसकी जगह पे हमको मिड ऑफ द टर्म में क्या करना पड़ेगा, एक दूसरे ऑडिटर को लाना पड़ेगा। इसको बोलते हैं casual vacancy auditor. Why? Because by the any reason if the auditor vacates his office then there is a casual vacancy in the office of the auditor. So for filling that casual vacancy we have to get the another person as an auditor in the company. तो कैजुअल वैकेंसी ऑडिटर को कौन अपॉइंट करता है? सो अदर कंपनी, जैसे कि नॉर्मल कंपनी की बात करता हूं तो कैजुअल वैकेंसी नॉर्मल कंपनी के नॉर्मल कंपनी में अपॉइंट करने का जो राइट है वो दिया गया है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को। तो जब कभी भी कैजुअल वैकेंसी हो जाएगी तो उसके अगले 30 दिन के अंदर board of directors will fill that casual vacancy. मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास पावर है कि उस ऑडिटर को, वो ऑडिटर चले जाने के बाद उसकी जगह पे किसी और ऑडिटर को अपॉइंट करे, भले ही वो ऑडिटर एजीएम में अपॉइंट किया है मेंबर्स ने, ठीक है, उस वो अगर चला गया तो उसके जगह पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपना ऑडिटर बिठा सकते हैं। अगले 30 दिन के अंदर ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास पावर दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर मान लेते हैं कैजुअल वैकेंसी जो हुई है वो रेजिग्नेशन के वजह से हुई है, ओके, डेथ से भी हो सकती है, डिस्क्वालिफिकेशन से भी हो सकती है, इनकैपेसिटी से भी हो सकती है, ओके, या फिर रेजिग्नेशन से भी हो सकती है, ठीक है। अब ये ऊपर के तीन केस में नॉर्मल सीन है, 30 दिन के अंदर board of directors auditor appoint करेंगे और वो डायरेक्टली ऑडिट अपना कंटिन्यू करेगा। लेकिन वही अगर बात करते हैं रेजिग्नेशन की, मतलब उस ऑडिटर ने अपने से खुद से रिजाइन किया हुआ है, अपने से खुद से रिजाइन किया हुआ है, तो अपने से खुद से रिजाइन अगर उसने किया है तो हो सकता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की गलती की वजह से या फिर ऑडिटर ने वो कंपनी छोड़ने का उसका कुछ पर्पज हो सकता है। तो इसीलिए अगर रेजिग्नेशन से कैजुअल वैकेंसी हुई है और उसकी जगह पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अगले 30 दिन के अंदर दूसरा ऑडिटर अपॉइंट करवा दिया है, तो उस केस में अगले 3 महीने के अंदर आपने क्या करना है, एक जनरल मीटिंग कन्वे करनी है और उस जनरल मीटिंग में वो जो अपॉइंटमेंट किया है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने किसका ऑडिटर का, उसको अप्रूव करके लेना है, ठीक है। बात समझे, मतलब कि नॉर्मल अगर कैजुअल वैकेंसी हुई है तो ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स 30 दिन के अंदर अपॉइंट करेंगे, बात खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर 30 दिन के अंदर अपॉइंट किया लेकिन वो जो ऑडिटर जो छोड़ के चला गया है वो रेजिग्नेशन की वजह से चला गया है, तो उसके अगले 3 महीने के अंदर एक मीटिंग बुलानी पड़ेगी, उस मीटिंग में सारी बातें रखनी पड़ेगी कि पिछला ऑडिटर क्यों चला गया है, और अगर मेंबर्स को लगे कि हाँ सही में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने नया वाला जो ऑडिटर अपॉइंट किया है वो सही है तो वो अप्रूव कर देंगे, नहीं तो फिर आगे की बातें हो जाएगी, दूसरा ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा, ठीक है। The auditors who appointed shall hold the office until the conclusion of the next AGM. तो यहाँ पे देखो कैजुअल वैकेंसी जो ऑडिटर अपॉइंट हुआ है वो बस नेक्स्ट एजीएम तक ही अपना क्या रखेगा, अपना प्लेस रखेगा। मतलब फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं हमने एक ऑडिटर को अपॉइंट किया था at the second AGM, okay, तो उसका ऑफिस रहेगा कहां पे, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ। तो सेवेंथ एजीएम तक अपना ऑफिस होल्ड कर सकता है, यानी कि ये पांच सालों के लिए, ये सुनो। लेकिन हो सकता है वो ऑडिटर चौथे साल में ही बीच में छोड़ के चला गया, तो इन बिटवीन द ईयर हमने क्या कर दिया, कैजुअल वैकेंसी ऑडिटर को अपॉइंट कर दिया। तो कैजुअल वैकेंसी ऑडिटर क्या करेगा, ये जो चौथे साल में हमने उसको अपॉइंट किया है, फोर्थ एजीएम पे उसको अपॉइंट किया है, वो फिफ्थ ईयर के एजीएम, ओके, या फिर हम बोलेंगे उसको कि फोर्थ एजीएम के फोर्थ साल के एजीएम में उसको अपॉइंट किया है for the auditing the fifth year, तो फिफ्थ ईयर की जो एजीएम होगी वहां तक ही अपना ऑफिस होल्ड करेगा, वो सेवेंथ एजीएम तक नहीं जा सकता, भले ही उसको उसके जगह पे अपॉइंट किया है जो सिक्स्थ सेवेंथ एजीएम तक अपना ऑफिस रख सकता था। Are getting my point? Okay, next बात करते हैं रीअपॉइंटमेंट ऑफ द ऑडिटर। मतलब ऑडिटर जो रिटायर हो रहा है क्या हम उसको रीअपॉइंट कर सकते हैं? तो जी हाँ, जरूर कर सकते हैं, लेकिन पांच साल से ज्यादा नहीं इन केस ऑफ इंडिविजुअल, और दस साल से ज्यादा नहीं in case of firm, that is you know rotation वाले क्लॉज जो आगे देखने वाले हैं। सो जो ऑडिटर रिटायर हो रहा है एवरी ईयर जो रिटायर हो रहा है ना, उसको हम लोग रीअपॉइंट कर सकते हैं unless he is not disqualified for reappointment. अगर वो अगले साल के अपॉइंटमेंट के लिए क्वालिफाइड नहीं है, डिस्क्वालिफाइड है, तो हम उसको नया रीअपॉइंट नहीं करेंगे। दूसरा, अगर उसने कंपनी को नोटिस दिया है वो भी राइटिंग में कि मैं इस कंपनी का ऑडिटर नहीं रहूंगा, मतलब I am unwilling to continue as an auditor, पहली बात वो डिस्क्वालीफाई हो गया तो उसको रीअपॉइंट नहीं करेंगे। दूसरी बात, अगर उसने खुद ने बोला हुआ है कि मैं इस कंपनी का ऑडिटर नहीं रहूंगा, I am unwilling to be the auditor of the company for the next year, तो उसको अपॉइंट नहीं करेंगे। या फिर a special resolution has been pass, हमने देखा था ओके कि स्पेशल रेजोल्यूशन पास हुआ है not to appoint that particular auditor for the next year और appointing any other person in place of that retiring auditor. दो बातें हैं यहाँ पे, एक तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास हुआ है that this person should not be appointed, not to appoint this auditor for the further financial year, और the special resolution resolution has been pass for appointing any other person in place of the retiring auditor, तो उस केस में जो रिटायरिंग ऑडिटर है उसको हम लोग रीअपॉइंट नहीं करेंगे। तो ये तीन केसेस है जहां पे हम लोग रिटायरिंग ऑडिटर को वापस रीअपॉइंट नहीं करेंगे। पहले डिस्क्वालीफाई हो गया, दूसरा उस ऑडिटर ने अनविलिंगनेस दिखाया है, और तीसरा स्पेशल रेजोल्यूशन पास हुआ है for not appointing that, not to reappoint the auditor and और to appoint any other person in place of retiring auditor. ठीक है, उसके अलावा में where at any AGM no auditor is appointed और reappointed the existing auditors are continue to be auditor of the company. अगर मान लेते हैं किसी उस एजीएम पे अगर नए ऑडिटर को अपॉइंट नहीं किया है या फिर हमने उस ऑडिटर को रीअपॉइंट नहीं किया है, तो it shall be presume that जो एग्जिस्टिंग ऑडिटर है वो कंटिन्यू कर लेगा। आसान बात है, ठीक है। नेक्स्ट वन बात कर रहे थे हम लोग रोटेशन ऑफ द ऑडिटर की। What is rotation of the auditor? <clears throat> अब ये रोटेशन जो है वो किसको किसको लागू है? रोटेशन लागू है लिस्टेड कंपनीज को और स्पेसिफाइड क्लास ऑफ कंपनीज को। अब ये स्पेसिफाइड क्लास ऑफ कंपनीज कौन सी है? तो नीचे देखो स्पेसिफाइड क्लास ऑफ कंपनीज यहाँ पे लिखे हुए हैं आपके पास। एक तो लिस्टेड कंपनी तो ठीक है, लिस्टेड कंपनीज को लागू है, प्लस इसके साथ साथ कोई भी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसका paid up share capital 10 crore और मोर है, या फिर ऐसी प्राइवेट कंपनी जिसका paid up share capital 50 crore और मोर है, या फिर जो कंपनी ऊपर वाले लिमिट में नहीं आती है लेकिन जिनका बोरोइंग्स भले वो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी हो या फिर प्राइवेट कंपनी हो, जिसका public borrowings from financial institution, banks and public deposit और पब्लिक डिपॉजिट एक्सीड्स रुपीज 50 करोड़ और सॉरी is 50 crore और मोर। सो अगर किसी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी का पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या फिर उससे ज्यादा है, प्राइवेट कंपनी का paid up share capital 50 crore या फिर उससे ज्यादा है, या फिर दोनों लिमिट से नीचे है लेकिन उसका पब्लिक बोरोइंग्स पब्लिक डिपॉजिट जो है वो 50 करोड़ और मोर है, तो उस केस में इसको ये रोटेशन वाले क्लॉज लागू हो जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखो एक पॉइंट है, यहाँ पे लिखा है पब्लिक डिपॉजिट। आपको एग्जाम में बुमराह कर सकते हैं, बुमराह मतलब गुमराह कर सकते हैं, लिख सकते हैं कि मेंबर डिपॉजिट है, मेंबर डिपॉजिट है आ, कुछ 30 लाख और पब्लिक डिपॉजिट है 30 लाख, तो कुल मिला के 60 लाख हो गए। आप बोलेंगे डिपॉजिट है 60 लाख से ऊपर हो गया, नहीं भाई, यहाँ पे देखो पब्लिक डिपॉजिट स्पेसिफिक वर्ड इस्तेमाल किया है, तो आपने पब्लिक डिपॉजिट देखना है 30 लाख है, तो यहाँ पे रोटेशन क्लॉज लागू नहीं हो जाएगा। तो ये बात जरूर याद रखना कि कौन से कंपनीज को ये रोटेशन वाला क्लॉज लागू है। एक तो listed company irrespective of any criteria, unlisted public company paid up share capital 10 crore और more, private company paid up share capital 50 lakhs और मोर, या फिर दोनों लिमिट में नहीं आती है, भले वो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी हो या प्राइवेट कंपनी हो, जिसका public borrowings from the banks, financial institutions and और पब्लिक डिपॉजिट कुल मिला के कितना है 50 करोड़ और मोर है, तो आपके लिए रोटेशन का क्लॉज लागू है। सो 10 50 50, क्या बोलो, 10 50 50, 10 50 50, 10 50 50, 10 50 50 किसका है बोलो, 10 50 50 रोटेशन के लिए, ठीक है ना, 50 50 रोटेशन में आ रहा है, देखो 10 50 50, 10 50 50, 10 50 50 रोटेशन में आ रहा है, तो रोटेशन वाला क्लॉज उसको लागू है। ठीक है, अब रोटेशन का मतलब क्या है, अगर मान लेते हैं आपने इंडिविजुअल सीए को एज एन ऑडिटर अपॉइंट किया है, तो वो 5 कॉन्सिक्यूटिव ईयर्स के लिए ऑडिट कर सकता है, उसके बाद उसने क्या करना है, ठंडा हो लेना है। अगर आपने <clears throat> Audit फर्म को अपॉइंट किया है तो audit firm 2 terms of 5 consecutive, यानी कि टेक्निकली 10 इयर्स के लिए कंटिन्यू ऑडिट कर सकती है, उसके बाद उसने भी ठंडा हो लेना है। ठंडा कितना होना है, 5 साल के लिए, भले वो इंडिविजुअल सीए 5 साल के लिए ऑडिट करे, उसने 5 साल रुकना है, और Audit फर्म जो कि पार्टनरशिप फर्म है, एलएलपी है, उसने भी 10 साल के लिए ऑडिट करना है तो वो 5 साल के लिए रुक सकती है। मतलब एक ऑडिटर एक कंपनी का अगर इंडिविजुअल है तो 5 साल कंटिन्यूअस ऑडिट कर सकता है, उसके बाद उसने उस कंपनी का ऑडिट अगले 5 साल के लिए नहीं करना है। और अगर एक Audit फर्म या फिर एक एलएलपी अगर एक कंपनी का Audit करती है तो वो दो टर्म्स 5 इयर्स का निकालेगी, मतलब 10 साल निकालेगी, और 10 साल के बाद उसने 5 साल के लिए उस कंपनी का ऑडिटर नहीं रहना है। That means a cooling period of 5 years. तो दोनों के लिए कूलिंग पीरियड 5 इयर्स है, अपॉइंटमेंट के लिए 5 साल, अपॉइंटमेंट के लिए 10 साल, respectively for individual, respectively for partnership firm और एलएलपी। क्लियर है पक्का? ऐसा क्यों है? Because हमने देखा हुआ है कि बहुत सारे ऑडिटर जो इंसेप्शन से कंपनी के एक, उसके ही ऑडिटर है, वही Audit कर रहे हैं, तो हो सकता है कॉन्निवेंस होके मिली भगत करके वो उस कंपनी में फ्रॉड वगैरह कर सकते हैं विद the management. Okay, तो इसलिए यहाँ पे रोटेशन वाला क्लॉज लागू हो जाता है। अब यहाँ पे और भी टेक्निकलिटीज है। अगर मैं बात करता हूं कि <clears throat> एक फर्म है एबीसी, ओके, जिसका पार्टनर है सी। अब इस एबीसी फर्म ने 10 इयर्स कंप्लीट कर लिए और यहाँ पे हुआ यूं कि ये सी जो पार्टनर है, ओके, उसने क्या किया, एक एक्स वाई सी एक फर्म ज्वाइन कर ली, ठीक है। अब X Y C wants to appoint as an auditor of that company wherein ABC has did the audit for 10 years, तो XYC be not eligible. Why? Because C is the partner in the XYC. Are you getting my partner? या फिर ऐसा हो सकता है कि एबीसी में से एबीसी एक फर्म थी जिसने 10 साल के लिए Audit किया है, अब ये जो सी है, ये सी ने अपना एक इंडिविजुअल प्रैक्टिस चालू किया as a CA, individual CA practice चालू किया, वो अपन कर सकता है? नहीं हो सकता। वेर एज सी इंडिविजुअल था, ओके, जिसने 5 साल के लिए Audit खत्म कर लिया, उसने अभी एबीसी फर्म ज्वाइन कर ली और वो 10 साल के लिए अपॉइंट होना चाहती है, नहीं, वो अपॉइंट नहीं हो सकता। उसके बाद और एक पॉइंट इसमें एक है जो डिस्कस करना है। अगर मान लेते हैं एक बंदे को मैंने अपॉइंट कर लिया, एक मिस्टर सी, एक इंडिविजुअल सी है जिसको मैंने अपॉइंट कर लिया 5 इयर्स के लिए, ठीक है। अब इन बिटवीन द टाइम उसने 2 साल का Audit खत्म कर लिया, 2 साल का Audit कंप्लीट, ओके कंप्लीट, अब वो छोड़ना चाहता है, तो क्या उसको, क्या उसको कूलिंग पीरियड 5 इयर्स का लगेगा? जी हाँ, उसको कूलिंग पीरियड 5 इयर्स का लगेगा। भले उसने एक दिन का Audit किया हो, भले उसने 2 दिन का Audit किया हो, भले उसने 2 साल का Audit किया हो, भले उसने 3 4 5 साल का Audit किया हो, उसको कूलिंग पीरियड 5 इयर्स का लगेगा। It will be termed that he has completed his tenure of 5 years. Same goes with the firm only. अगर मान लो कोई फर्म है एबीसी, ओके, उसको हमने अपॉइंट किया एज एन ऑडिटर, ओके, और उन्होंने 10 साल के लिए मैंने उनको अपॉइंट किया और उन्होंने 3 साल का Audit खत्म करके वो Audit छोड़ दिया और वो दूसरी कंपनी में चले गए, अगले साल वो वापस आ गए अपॉइंटमेंट के लिए, तो नहीं होगा। वाई? Because भले उन्होंने 3 साल का Audit किया, it will be term that 10 years has 10 year period has been completed and cooling period will be levied on that firm for 5 years. Okay, तो ये कुछ बातें थी टेक्निकल, वो आपने याद रखनी है। उसके बाद सेक्शन 140 है रिमूवल फॉर द ऑडिटर। अब आसानी से आप लोग किसी कंपनी के ऑडिटर को अपॉइंट कर सकते हो, लेकिन उतनी आसानी से आप उस कंपनी के ऑडिटर को निकाल नहीं सकते, ठीक है। तो रिमूवल के लिए कुछ क्लॉजेस है, रिमूवल, रिमूवल के लिए कुछ प्रोसीजर है। अगर आप अपने ऑडिटर को रिमूव करना चाहते हो तो ये रीजन, ये उसके प्रोसीजर है। पहले स्पेशल नोटिस क्या मिलना चाहिए उस कंपनी को मिलना चाहिए for removal of the auditor. उसके बाद board meeting will be held. Okay, special notice मिल गई तो स्पेशल नोटिस मिलने के बाद कौन देगा स्पेशल नोटिस? मेंबर्स देंगे। तो मेंबर्स कंपनी को स्पेशल नोटिस देंगे कि इस ऑडिटर को हमको रिमूव करना है, ठीक है। तो उसके बाद board meeting will be decided To decide about the removal and authorising the filing and application to central government. मतलब क्या है कि बोर्ड मीटिंग के पास ये नोटिस आएगा और बोर्ड डिसाइड करेंगे कि उसको सच्ची में रिमूव करने की जरूरत है या नहीं है, बिकॉज मेंबर चाहते हैं उसको रिमूव करना। अब मेंबर्स और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मिलके ऑडिटर को रिमूव नहीं कर सकते भाई, बिकॉज ये बहुत ही बड़ा मांजरा है और इसलिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का एप्लीकेशन, सेंट्रल गवर्नमेंट को अप्लाई करके परमिशन लेना पड़ता है। तो मेंबर्स पहले डिसाइड करेंगे, मेंबर्स बोलेंगे किसको, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को, और ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जाएंगे किसके पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। तो एडीडी 2 में आपको अप्लाई करना पड़ता है within 30 days of board meeting. तो जिस बोर्ड मीटिंग में डिसाइड होगा कि हाँ अभी, आ, आ, रिमूव करना जरूरी है, तो उस बोर्ड मीटिंग के अगले 30 दिन के अंदर हमको सेंट्रल गवर्नमेंट को अप्लाई करना पड़ता है in form number ADT 2 for getting an approval for removal of the auditor. जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल मिल जाता है तो आप क्या करेंगे, स्पेशल नोटिस जो मिली है कुछ मेंबर्स से, वो सारी स्पेशल नोटिस किसको भेजेंगे, सारे मेंबर्स को भेजेंगे, ठीक है ना, टू द एजीएम। ओके, तो एजीएम में आने के लिए सारे, अ, लोगों को वो नोटिस भेजी जाएगी और वो मेंबर्स, सारे मेंबर्स को पता चलेगा कि हाँ कुछ मेंबर चाहते हैं कि इस बंदे को, इस ऑडिटर को हम लोग निकालना चाहेंगे, और फिर वो मीटिंग में आके उसके बारे में सोचेंगे कि इसको रिमूव करना है या नहीं करना है। ऑडिटर को रिमूव करने से पहले उसको reasonable opportunity of being heard मिलना चाहिए, ठीक है ना। और ऑडिटर जो है वो अभी भी रिमूव होगा by passing only special resolution. तो एजीएम में, एजीएम में डिसाइड हुआ कि ऑडिटर को रिमूव करना है, लेकिन एजीएम में भी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके उसको रिमूव किया जाएगा। ऐसा नहीं कि कुछ बंदे बोलेंगे रिमूव करो और सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल भी आ गया तो वो रिमूव हो गया, नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल आ गया, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने डिसाइड किया, लेकिन उसके बाद सारे मेंबर के पास सामने ये बात रख दी, सारे मेंबर्स ने स्पेशल रेजोल्यूशन से ये रेजोल्यूशन पास कर लेके ठीक है इसको रिमूव कर देते, तो फिर उसको रिमूव किया जाएगा। लेकिन उसके पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड उसको बिल्कुल देना चाहिए। इसमें और एक बात इन्वॉल्व है <clears throat> कि जो ऑडिटर है जो उसको रिमूव करा जा रहा है, ठीक है ना, वो क्या करेगा, अपना एक लेटर भेजेगा, ठीक है ना। वो लेटर कैसा होना चाहिए, रीजनेबल लेंथ का होना चाहिए, रीजनेबल लेंथ का लेटर है, ठीक है ना। और ये लेटर भेजने की जिम्मेवारी किसकी है बोलो, कंपनी की है, टू एवरी मेंबर। तो नोटिस के साथ साथ जो एजीएम में मेंबर्स आएंगे उसके साथ साथ ऑडिटर का जो लेटर है, ठीक है ना, वो एक रीजनेबल लेंथ वाला लेटर जिसमें वो अपनी बातें वगैरह रखेगा, तो वो लेटर भी सारे मेंबर्स को भेजा जाएगा, ठीक है। तो ये बात होगी किसकी बोलो, ऑडिटर के रिमूवल की। आगे बढ़ते हैं, आ, resignation by the auditor. Now what is resignation? यहाँ पे हो गया रिमूवल, अब बात करते हैं रेजिग्नेशन। रेजिग्नेशन मतलब कि मैं उस कंपनी का ऑडिट छोड़ रहा हूं। तो जैसे ही रिजाइन कर दिया ऑडिटर ने, ठीक है ना, तो resignation by the auditor of the government company और company control by central government और स्टेट गवर्नमेंट, ओके, या फिर resignation by any other company, मतलब ये गवर्नमेंट कंपनी के केस में है और ये नॉर्मल कंपनी के केस में है। भले ही आप रिमूवल कर रहे हो गवर्नमेंट कंपनी के, भले ही आप रिजाइन कर रहे हो गवर्नमेंट कंपनी के ऑडिटर से, या फिर आप रिमूव, रिजाइन कर रहे हो from the auditorship of the normal company, दोनों भी कंपनीज को फॉर्म फाइल करना पड़ेगा ADT 3। Okay, so you have to file what, form number ADT 3, किसके पास, आरओसी के पास, कितने दिन के अंदर, 30 दिन के अंदर।
ओके, अगर ये गवर्नमेंट कंपनी है तो आरओसी के साथ साथ आप किसके पास फाइल करेंगे, कैग के पास फाइल करेंगे, और ये नॉर्मल कंपनी है तो आप बस आरओसी के पास दे देंगे और साथ साथ कंपनी को भी देना है, यानी कि this form has to be filed by auditor. So auditor क्या करेगा, फॉर्म नंबर एडीटी थ्री भरेगा। एडीटी थ्री किसको देगा, कंपनी और आरओसी को, और अगर गवर्नमेंट कंपनी है तो कैग को भी दे देगा, यानी कि company auditor, company ROC and CAG. Okay, तो इन तीन लोगों के पास जाएगा। अगर मान लेते हैं आपने इस चैप्टर के किसी प्रोविजन को नॉन कंप्लाई किया तो कंपनी के लिए पेनल्टी है 25,000 टू 5 लाख और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के लिए फाइन है 10,000 से लेके 1 लाख, एक साल की इंप्रिजनमेंट हो सकती है, फिर दोनों भी हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद इनके सब ऑडिटर, अगर ऑडिटर ने डिफॉल्ट किया in section number 139, section 143, 143 क्या powers and duties, and section number 145, अगर आपने इसमें डिफॉल्ट किया तो अगर डिफॉल्ट विलफुल नहीं है तो फाइन है 25,000 से लेके 5 लाख। ओके, और 4 times of the remuneration whichever is less, तो 25,000 से लेके 5 लाख तक एक अमाउंट डिसाइड हो सकती है, या फिर 4 टाइम्स जितना भी आपका रेम्यूनरेशन है उसका 4 टाइम्स which ever is less. और अगर ये डिफॉल्ट विलफुल है तो फाइन होगा 50,000 से लेके 25 लाख और 8 टाइम्स ऑफ फीस रिसीव्ड, यहाँ पे 4 टाइम्स है, यहाँ पे 8 टाइम्स, वाई? Because ये विलफुल है, विच एवर इज लेस. साथ साथ आपको 1 साल तक की सजा हो सकती है, 1 साल तक की आपको जेल हो सकती है। And auditor shall be liable to, auditor को जो भी रेम्यूनरेशन मिला है वो रिफंड करना पड़ेगा, जो भी डैमेजेस वगैरह हुए किसको, स्टैट्यूटरी बॉडीज को, कंपनी को, अथॉरिटीज को, मेंबर्स को, क्रेडिटर्स को, because of his wilful default, तो वो उसको क्या करना है, डैमेजेस वापस करने हैं। तो ये बहुत ही खतरनाक चीज है बच्चों, अगर विलफुल डिफॉल्ट होता है तो आपको 50,000 से लेकर 25 लाख या फिर 8 times of fees whichever is less, 1 साल तक की जेल भी आपको हो सकती है एज अ सीए। तो कभी भी विलफुल डिफॉल्ट मत करना और जो भी रेम्यूनरेशन आपको मिला है वापस करना पड़ेगा। और आपके विलफुल डिफॉल्ट की वजह से किसी को नुकसान हुआ है, चाहे जो भी पार्टी हो, कंपनी हो, कोई भी स्टैट्यूटरी अथॉरिटी जिससे कि इनकम टैक्स हो गया, आरओसी हो गया, कैग, सेबी हो गया, उनको, या फिर क्रेडिटर हो या फिर मेंबर हो कंपनी के, उनको जो डैमेज हुआ है आपकी वजह से वो आपको वापस करने पड़ेंगे। क्लियर है? पक्का यहां तक क्लियर है क्या बताओ? यस, आगे बढ़ते हैं बच्चों, दो तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसको हम लोग कवर करेंगे। उसमें से पहला सेक्शन है section 141, that is a qualifications and disqualification of the auditor. Okay, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है और प्रैक्टिकली पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही जरूरी है आपको याद रखना, because ये आपके क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं। तो सेक्शन 141 में पहला पार्ट दिया हुआ है क्वालिफिकेशन का। तो कोई भी बंदा जिसको ऑडिटर होना है, he should be CA and he should be practising chartered accountant. Okay, वो इंडिविजुअल हो सकता है, फर्म हो सकता है, अभी और एक नया आया है एलएलपी भी हो सकता है, यानी कि इंडिविजुअल सीए तो हो ही सकता है अगर वो किसी ने, उन्होंने फर्म बनाई है, यानी कि दो तीन लोग मिलके इकट्ठा होकर किसी ने फर्म बनाई, पार्टनरशिप फर्म बनाई है, तो वो भी एज एन ऑडिटर अपॉइंट हो सकते हैं। लेकिन उसके लिए कंडीशन है कि कोई भी फर्म है उसके मेजोरिटी पार्टनर्स क्या होनी चाहिए, प्रैक्टिसिंग इन इंडिया होनी चाहिए। यानी कि जैसे कि आपको पता है कि नेपाल और यूएई में भी अपने इंस्टीट्यूट के ऑफिस है, वहां पे भी अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट्स काम कर सकते हैं। लेकिन जो इंडिया, इंडियन कंपनी को ऑडिट करेंगे उनके लिए जो फर्म है उसके मेजॉरिटी पार्टनर्स इंडिया में प्रैक्टिसिंग होनी चाहिए, तभी जाके वो फर्म, वो पार्टनरशिप फर्म इंडिया के कंपनी की ऑडिटर हो सकती है। एलएलपी भी हो सकती है, लेकिन आपको पता है कि एलएलपी में बहुत सारे अदर प्रोफेशनल्स भी एज अ पार्टनर करके ऐड हो सकते हैं, तो यहाँ पे जो सीएस पार्टनर है वो ऑडिटर नहीं हो सकते, only CA partner can be the auditor, only that person can sign the audit report. उसके बाद डिस्क्वालिफिकेशन की बात करें, डिस्क्वालिफिकेशन लिस्ट बहुत ही बड़ा है तो याद करने की कोशिश करेंगे। पहला डिस्क्वालिफिकेशन, कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट, हाँ एलएलपी भी बॉडी कॉर्पोरेट है, लेकिन LLP is not disqualified, LLP can be auditor. Why? Because वहां पे जो सीए ऑडिटर है वो ऑडिट कर सकता है, लेकिन कोई भी दूसरी बॉडी कॉर्पोरेट क्या नहीं हो सकती है, ऑडिटर नहीं हो सकती। दूसरा, कोई भी ऑफिसर हो, एम्प्लॉय हो ऑफ the company, यानी कि कोई भी कंपनी का ऑफिसर हो, कंपनी का एम्प्लॉय हो, वो ऑडिटर नहीं हो सकता। दूसरा, कोई भी पार्टनर या फिर एम्प्लॉय किसका, ऑफिसर और एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी, मतलब कंपनी में कोई काम कर रहा है, उस काम करने वाले बंदा या फिर कंपनी का जो ऑफिसर सीईओ सीएफओ हो, उसका पार्टनर या फिर उसका एम्प्लॉय आपकी कंपनी का ऑडिटर नहीं हो सकता, बिकॉज यहाँ पे इंडिपेंडेंस का लैकिंग हो सकता है। उसके बाद अगर कोई बंदा PRP, what is PRP? Person relative और the partner, PRP stands for person relative and partner. अगर मान लेते हैं कोई पीआरपी, क्या बोलो पीआरपी, यानी कि पर्सन या फिर उसका रिलेटिव या फिर उसका partner is holding securities of the company, अगर एक रुपए का भी सिक्योरिटी होल्ड किया उस बंदे ने तो वो ऑडिटर नहीं हो सकता। हाँ, हालांकि रिलेटिव जो है पीआरपी में से आर जो रिलेटिव है वो एक लाख तक की सिक्योरिटीज को होल्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लेते हैं कई कबार हो जाता है कि आ, एक बंदा है, ओके, उसके रिलेटिव यानी कि उसके पापा, अगर उसके पापा ने उस कंपनी में जिसका वो ऑडिट करता है उस कंपनी में एक लाख से ज्यादा सिक्योरिटीज होल्ड कर भी लिए तो क्या होगा? तो ऑडिटर को दो रास्ते हैं, एक तो वो उस कंपनी का ऑडिट छोड़ सकता है या फिर वो अगले साठ दिन के अंदर अपने पापा से कहलवा के वो एक लाख के, के लिमिट तक उसको क्या कर सकता है, रिड्यूस करवा सकता है। यानी कि the auditor has to take the corrective actions within the period of sixty days, okay, from the date when the limit of one lakh has been exceeded और from the date fact the known to the auditor. Clear है? तो साठ दिन के अंदर अपने करेक्टिव एक्शन लेके उस लिमिट को एक लाख तक लेके आना है। सर एक लाख चलेगा क्या? हाँ चलेगा, एक लाख चलेगा, एक लाख एक रुपया नहीं चलेगा। उसके बाद अगर कोई पीआरपी पर्सन रिलेटिव या फिर उसका partner is indebted to the company for more than five lakh, sir five lakh indebted चलेगा। अगर किसी बंदे ने किसी कंपनी से लोन वगैरह लिया है और उसके पास पांच लाख का लोन उसके ऊपर पेंडिंग है, किसके पास, किसी भी बंदे के ऊपर जो ऑडिटर होना चाहता है, या फिर उस बंदे के रिलेटिव के ऊपर, या फिर उस बंदे के पार्टनर ने उस कंपनी से कुछ लोन वगैरह लिया हुआ है, तो वो उस कंपनी का ऑडिटर नहीं हो सकता। बैंकिंग कंपनी के लिए बहुत जरूरी है, किसी भी बैंक से अगर आपने पैसा उठाया है पांच लाख से ज्यादा तो उस बैंक का आप ऑडिटर नहीं हो, आप ऑडिटर नहीं हो सकते। कोई भी पर्सन रिलेटिव या पार्टनर, पीआरपी के लिए तीन कंडीशन है। अगर उन्होंने गारंटी दिया हुआ है in exceeding to rupees one lakh, sir एक लाख तक की गारंटी चल सकती है।
मतलब कि आपने उस कंपनी के लिए इस उस कंपनी को जिसके आप ऑडिटर होना चाहते हो उसको आपने गारंटी दिया है on behalf of a third party, किसी थर्ड पार्टी ने उससे लोन उठाया है या फिर किसी कॉन्ट्रैक्ट में वगैरह आपने गारंटी दिया है उस बंदे को, ओके, किसको, कंपनी को, उस थर्ड पार्टी के बिहाफ पे किसको, कंपनी को दिया, और वो गारंटी के अमाउंट अगर एक लाख से ज्यादा हो रही है तो आप उस कंपनी के ऑडिटर नहीं हो सकते। तो पर्सन रिलेटिव पार्टनर के लिए तीन condition, holding security, indebted to company and guarantee. कितना, एक लाख, पांच लाख और एक लाख। क्लियर है? अगर मान ले कोई बंदा या फिर किसी कोई भी फर्म या फिर कोई एलएलपी अगर उस कंपनी के साथ कोई बिजनेस रिलेशनशिप में है, ओके, अब बिजनेस रिलेशनशिप में आपकी ऑडिटिंग की सर्विसेज इंक्लूड नहीं होती है, तो बिजनेस रिलेशनशिप में ऑडिटिंग की सर्विस इंक्लूड नहीं होती, उसको छोड़ के अगर कोई भी बिजनेस रिलेशनशिप में अगर हो आप उस कंपनी के साथ, तो आप उस कंपनी का ऑडिट नहीं हो सकते, प्रोवाइडेड आपका जो कॉन्ट्रैक्ट, आपका जो ट्रांजैक्शन है वो आर्म्स लेंथ प्राइस में चलता है। उसके बाद कोई भी बंदा जो कंपनी के डायरेक्टर का रिलेटिव है, मतलब मान लीजिए मेरी मम्मी मेरे पापा उस किसी कंपनी में डायरेक्टर है तो उस कंपनी को ऑडिट नहीं कर सकता, या फिर मैं खुद उस कंपनी का डायरेक्टर हूं, या फिर मैं वो खुद उस कंपनी का की मैनेजर पर्सन हूं, मैं उस कंपनी का ऑडिटर नहीं हो सकता। अगर मान लेते हैं मेरे, मेरे पास ट्वेंटी से ज्यादा Audit है, मतलब मैं एक टाइम पे ट्वेंटी कंपनी से ज्यादा कंपनी का Audit मेरे पास है, तो मैं इक्कीसवीं कंपनी में ऑडिटर नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन इस ट्वेंटी के लिमिट में कौन कौन सी नहीं आती कंपनी नहीं आती है, ओपीसी नहीं आती है, उसके बाद डॉर्मेंट कंपनी नहीं आती है, स्मॉल कंपनी नहीं आती है, और प्राइवेट कंपनी जिसका paid up share capital hundred crore से ज्यादा है, ठीक है। तो ये कंपनीज उस बीस में नहीं गिनी जाएंगी, मतलब ये जो कंपनीज है इसके मैं अनलिमिटेड Audit ले सकता हूं, ठीक है, इस कंपनी के मैं अनलिमिटेड Audit ले सकता हूं, इसको छोड़ के जो कोई भी कंपनी है उसके बीस से ज्यादा Audit नहीं ले सकता, मतलब नहीं तो क्या हो जाएगा, ओवर बर्डन हो जाएगा। उसके बाद अगर मान लेते हैं मैंने फ्रॉड किया हुआ है, okay, I am in convicted for fraud और misfeasance, okay, and ten years have not been elapsed, मतलब आज के दिन पे अगर मुझको ऑडिटर करके अपॉइंट होना है तो देखना पड़ेगा कि इसके पहले दस सालों के पहले, ओके, इस साल के दस साल के पहले क्या मेरे ऊपर कोई फ्रॉड का कॉन्विक्शन हुआ है। फ्रॉड मतलब फ्रॉड में कोई मैं गिल्टी पाया गया हूं, फ्रॉड में मेरे ऊपर केस चला था और वो फ्रॉड, अ, सिद्ध भी हुआ था मेरे ऊपर, और अगर हुआ था तो उसके बाद दस साल खत्म हुए हैं या नहीं हुए हैं। अगर दस साल खत्म हुए हैं तो ऑडिटर हो सकता हूं, नहीं किए हैं तो नहीं हो सकता। एंड लास्टली अगर मान लेते हैं मैं 144, सेक्शन 144 वाली सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूं तो मैं उस कंपनी में ऑडिटर नहीं हो सकता। 144 अभी हम लोग इसी सेक्शन के बाद देखने वाले हैं, बताएंगे डिस्क्वालिफिकेशन क्लियर है या नहीं, because आपको एग्जाम में आ सकते हैं। हाँ, सारे के सारे याद करने की जरूरत नहीं है, आप इसमें से कुछ याद कर सकते हो फॉर होलसेल आंसर, लेकिन रिटेल सवाल भी कई बार आ सकते हैं आपके, जैसे कि ये सिक्योरिटी वाला सीन हो गया, इंडिरेक्ट वाला सीन हो गया, गारंटी वाला सीन हो गया, 144 वाला सीन हो गया, नंबर ऑफ Audit वाला ये सीन हो गया, ये 60 डेज वाला बोला था ना, रिलेटिव ने अगर ज्यादा होल्ड किया तो कितना होगा, तो इसके ऊपर आपको रिटेल सवाल आ सकते हैं। तो इन चीजों को थोड़ा सा आप ध्यान से टैकल करेंगे। क्लियर है पक्का? यस। अब बढ़ते हैं 144 सेक्शन, सेक्शन नंबर 144, that is auditor not to render certain services. इसका मतलब क्या है, अगर मान लेते हैं आप उस कंपनी के ऑडिटर हो तो आप उस कंपनी को सेक्शन 144 में दिए गए सर्विसेज को आप प्रोवाइड नहीं कर सकते। अब ये कौन कौन सी सर्विस है, एग्जामिनेशन का, एग्जामिनर का हॉट फेवरेट सवाल है, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, तो ध्यान से देंगे। अब इसके लिए मैंने एक निमोनिक बनाया। निमोनिक क्या है? I am doctor C A. क्या बोलो? I am doctor C A. जोर से बोलो क्या? अगर सेक्शन नंबर 144 के सर्विसेज को आपको याद करना है तो ये आप याद करेंगे I am doctor C A. जोर से बोलो क्या? I am doctor C A. जोर से बोलो क्या? I am doctor C A. जोर से बोलो I am doctor C A. तो आप अगर किसी कंपनी के ऑडिटर हो तो आप उस कंपनी को सेक्शन 144 वाली सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकते हो। सेक्शन 144 की सर्विस कौन सी है? I am doctor C. What is I? I stands for internal audit. तो आप जिस कंपनी के ऑडिटर हो उसको इंटरनल Audit अंडर सेक्शन 138 हमने देखा था, है ना, 25 वन ज़ा 25, 25 टू ज़ा 50, 50 टू ज़ा 100, 100 टू ज़ा 200 और लिस्टेड कंपनी उनको ये इंटरनल Audit लागू है। तो आप इंटरनल ऑडिटर नहीं हो सकते। या फिर आप उस कंपनी को इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते, आप उस कंपनी को इन्वेस्टमेंट बैंकिंग सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते। क्लियर है? आई से हो गए तीन, internal audit, investment advisory, investment banking. M से हो गया मैनेजरियल सर्विसेज, डी से हो गया design implementation of financial information system, उसके बाद आर से हो गया rendering outsourced financial services, C से कुछ नहीं है, डायरेक्टली ए से है accounting and book keeping and actuarial services. तो कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8। ओके, तो ये 8 सर्विसेज आप प्रोवाइड नहीं कर सकते। वापस एक बार I am doctor C A, जोर से बोलो क्या? I am doctor C A. I stands for internal audit, investment advisory, investment banking. M, अब एम में ए नहीं है, बस एम है, तो एम से managerial services, D R, D से आएगा design implementation of financial information system, R से rendering outsource financial services, C से कुछ नहीं है, ए से accounting and book keeping and actuarial services. तो ये जो सर्विसेज है आप उस कंपनी को प्रोवाइड नहीं कर सकते जिस कंपनी के आप स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो अंडर कंपनीज एक्ट। हाँ, आपने उस कंपनी को प्रोवाइड नहीं करना है, लेकिन साथ साथ अगर आप उस कंपनी के होल्डिंग कंपनी को ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो आप उस कंपनी में ऑडिटर नहीं हो सकते। किस कंपनी में? उस कंपनी में। मतलब आप अगर मान लेते हैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे, अगर बात करते हैं यहाँ पे है रिलायंस जियो, ओके, तो रिलायंस जियो एक कंपनी है, ओके, आप इसके ऑडिटर होना चाहते हो, तो आप रिलायंस जियो के ऑडिटर होना चाहते हो तो 144 की सर्विसेज रिलायंस जियो को प्रोवाइड नहीं कर सकते। अच्छा, रिलायंस जियो की एक होल्डिंग कंपनी है, ठीक है ना, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ओके, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को भी आप ये 144 की सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकते। चलो, रिलायंस जियो की एक सब्सिडरी कंपनी है, ओके, रिलायंस जियो की एक सब्सिडरी कंपनी रिलायंस पावर, ठीक है, तो 144 के सर्विसेज आप इसको भी प्रोवाइड नहीं कर सकते। क्लियर है? तो उस कंपनी को ना उसकी होल्डिंग कंपनी को ना उसकी सब्सिडरी कंपनी को आप ये 144 के सर्विस प्रोवाइड नहीं करेंगे। कौन कौन services? I am doctor C A. हाँ, 144 में एक पॉइंट डिस्कस करना रह गया था मेरा यहाँ पे, holding the securities of the company in to the company and giving guarantee to the company. इसमें एक बात डिस्कस करना रह गया था मेरा।
अब एग्जांपल के तौर पे अगर पीआरपी, पीआरपी, पीआरपी क्या नहीं कर सकते, सिक्योरिटी होल्ड नहीं कर सकते इन कंपनी, रिलेटिव होल्ड कर सकते हैं 1 लाख तक, ठीक है। अब सिक्योरिटी किसमें, कंपनी में, यानी कि जिस कंपनी के आप ऑडिटर हो, फॉर एग्जांपल यहां पे हमने देखा था कि रिलायंस जियो, तो रिलायंस जियो में अगर आपने 1 रुपए के भी सिक्योरिटी होल्ड की है तो आप उस कंपनी के ऑडिटर नहीं हो सकते। साथ साथ रिलायंस जियो की holding company, okay, holding company कौन सी है इसकी, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, तो इस कंपनी में भी आप सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते। साथ साथ रिलायंस जियो की एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका नाम है रिलायंस पावर, तो इसमें भी आप क्या नहीं कर सकते, सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते। मतलब आपको अगर रिलायंस जियो को ऑडिट करना है तो रिलायंस जियो के होल्डिंग कंपनी में भी सिक्योरिटीज होल्ड नहीं करने का, रिलायंस जियो के सब्सिडरी कंपनी, ये होल्डिंग कंपनी होगी और ये सब्सिडरी कंपनी होगी, ये अपनी नॉर्मल कंपनी, तो सब्सिडरी कंपनी में भी आप क्या नहीं कर सकते, उसका सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते। साथ साथ रिलायंस जियो की एक एसोसिएट कंपनी है, ओके ओके, कौन सी एसोसिएट कंपनी है, मान लेते रिलायंस जियो की एक एसोसिएट कंपनी है मुंबई इंडियंस। सो मुंबई इंडियंस एक कंपनी मान लेते हैं, तो एसोसिएट कंपनी रिलायंस जियो की, तो उसमें भी आप सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते। और साथ साथ रिलायंस जियो की जो होल्डिंग कंपनी है, कौन सी, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, इसकी एक सब्सिडरी कंपनी है, ओके, तो मान लेते हैं इसकी एक सब्सिडरी कंपनी कौन सी है, रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर, ओके, कंपनी का नाम है रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर, इसकी एक क्या है, ये सब्सिडरी कंपनी है, ये अलग कंपनी है। तो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर में भी आप सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते। वाह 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 वाह, क्या सीन है। मतलब आप जिस कंपनी के ऑडिटर होना चाहते हो उस कंपनी में भी आप सिक्योरिटी होल्ड नहीं कर सकते, उसकी होल्डिंग कंपनी में भी सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते, उसके सब्सिडरी कंपनी में भी सिक्योरिटी होल्ड नहीं कर सकते, उसके एसोसिएट कंपनी में भी सिक्योरिटी होल्ड नहीं कर सकते, और उसकी होल्डिंग कंपनी के सब्सिडरी कंपनी में भी सिक्योरिटीज होल्ड नहीं कर सकते, अगर आपको रिलायंस जियो का ऑडिटर बनना है तो। Same goes with, same goes with यहां पे, कहां पे, इंडेटेड टू द कंपनी और to its holding और टू इट्स सब्सिडरी और to the associate और the subsidiary of such holding company, giving guarantee to the company और to the holding और to the subsidiary और to the associate और to the subsidiary of such holding company. Clear है? तो इस चीज को आप भले याद रखें, जरूर याद रखेंगे इसको, ठीक है ना। ये आपके क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन के लिए है, हाँ, लेकिन यहाँ पे मैं जहां पे बात करता हूं 144 की, तो यहाँ पे बस आपके होल्डिंग कंपनी और सब्सिडरी कंपनी, यहाँ पे एसोसिएट कंपनी और होल्डिंग ऑफ सब्सिडरी ये दोनों इंक्लूड नहीं होते। यहाँ पे बस आप 144 के सर्विसेज उस कंपनी को, उसके होल्डिंग कंपनी को और उसके सब्सिडरी कंपनी को प्रोवाइड नहीं कर सकते। क्लियर है बात? ओके, आगे बढ़े। उसके बाद एक छोटा सेक्शन है, सेक्शन नंबर 142, that is remuneration, यानी कि आप इतना काम करोगे, इतना क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन देख लिया, ये कर सकते हो वो कर सकते हो, ये देख लिया, लेकिन पैसा कितना मिलेगा, तो पैसा डिसाइड करते हैं। अगर मान लेते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फर्स्ट ऑडिटर को अपॉइंट किया है, तो उस फर्स्ट ऑडिटर का रेम्यूनरेशन, फर्स्ट सॉरी फर्स्ट ऑडिटर का जो रेम्यूनरेशन है वो डायरेक्टर्स डिसाइड करते हैं।
अगर ये मेंबर्स ने उनको अपॉइंट किया है एट द एजीएम, तो members at the AGM decide करेंगे, बिकॉज हमने देखा था कि ऑर्डिनरी बिजनेस में, अगर आपको याद है ऑर्डिनरी बिजनेस, ये सुनो, तो ऑर्डिनरी बिजनेस में एक बिजनेस कौन सा था, that appointment and reappointment of the auditor and fixation of the remuneration. और साथ साथ अगर जनरल मीटिंग में, अ, शेयर होल्डर्स जनरल, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं गवर्नमेंट कंपनी लिखना चाहिए था, यस गवर्नमेंट कंपनी। अगर गवर्नमेंट कंपनी केस में है, इसको काट दो, अगर गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर है तो वहां पे उसका ऑडिटर अपॉइंट करने की पावर कैग के पास है, तो कैग उसका रेम्यूनरेशन डिसाइड करेगा। मोटा मोटी बात कर ले, जो अपॉइंट करेगा वही रेम्यूनरेशन डिसाइड करेगा। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अपॉइंट किया है तो बोर्ड डिसाइड करेंगे, जनरल मीटिंग में मेंबर्स ने अपॉइंट किया तो मेंबर्स डिसाइड करेंगे, और कैग गवर्नमेंट कंपनी केस में कैग ने अपॉइंट किया है तो कैग उसका, अ, रेम्यूनरेशन फिक्स करेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, सेक्शन नंबर 143, rights and powers of an auditor. तो यहाँ पे देखो मैंने एक सिंपली, आ, एक चार्ट बनाया हुआ है regarding the rights and powers of the auditor, that is the duties of the auditor भी इसमें आ सकता है। तो क्या क्या राइट्स है पहले देखते हैं, फिर उसके बाद ड्यूटीज में जाते हैं। तो पहला राइट देखो, right of access at all the times books of accounts and vouchers. तो ऑडिटर Audit करेगा तो उसको सारे बुक्स एंड, आ, आ, पेपर्स या फिर बुक्स ऑफ अकाउंट्स वाउचर्स का एक्सेस तो देना चाहिए। सो एज एन ऑडिटर अगर आप Audit कर रहे हो तो आपको Audit करने के लिए डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है जिसका आप Audit करोगे। तो auditor should be given a right to access the books of accounts at all the times. उसके बाद जो भी नोटिसेस, जो भी कंपनी में मीटिंग्स वगैरह होती है उस मीटिंग की नोटिसेस मिलने का भी उसको राइट जरूर मिलना चाहिए। उसके बाद he should obtain information and explanation on each and everything for which he is doing the audit. So for the purpose of audit, if the any explanation, any information is required, तो उसका information, वो जो एक्सप्लेनेशन है वो, वो जरूर लेगा, ठीक है। इसमें एक बात है सेक्शन 143 सबसेक्शन 1 में, वो हम लोग पेंडिंग रखो, इसको, इसको डिस्कस करेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। उसके बाद he has a right to visit the branches, अगर कंपनी में ब्रांचेस है तो ब्रांच को रिविजिट करने का भी उसका राइट है। इसमें भी एक पॉइंट है, इसको एक बार स्टार मार्क करो, इसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद is right to sign the audit report, जी हाँ उसका Audit रिपोर्ट है तो वो साइन करेगा। And he has the right to receive remuneration under section 142, नहीं मिला तो केस फाइल करेगा। तो ये लगभग क्या है, कुछ राइट्स अपने पास हमने रखे हुए हैं। हाँ, यहाँ पे सेक्शन 143 सबसेक्शन 1, ये जो हमने स्टार मार्क किया हुआ है और ये वाला स्टार मार्क अभी हम लोग देखेंगे। तो पहले बात करते हैं that auditor has a right to what, obtain the information and explanation. उसके लिए एक पॉइंट है जो डिस्कस करेंगे, that auditor has a right, okay, to seek the information, to the seek the information and explanation on following issues. So specifically auditor को बोला है सेक्शन 143 सबसेक्शन 1 में कि ऑडिटर तुमने इन बातों के ऊपर इंफॉर्मेशन और एक्सप्लेनेशन लेना ही लेना है। पहला, अगर मान लेते हैं कि कंपनी ने लोन दिया हुआ है और अगर वो सिक्योर लोन करके दिया हुआ है कंपनी ने किसी को, तो उसके लिए proper security for loans and advances मिले ही नहीं मिले। दूसरा, जो भी एंट्रीज, जो मेयरली बुक एंट्रीज है उसके बारे में वो इंफॉर्मेशन ले सकता है, that is a general voucher, जहां पे हम लोग प्रोविजंस की एंट्री करते हैं, तो उसके लिए वो इंफॉर्मेशन जरूर मांगेगा।
अगर मान लेते कोई असेट्स कंपनी के हैं in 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 the form of securities, मान लेते कंपनी ने किसी और कंपनी के सिक्योरिटीज खरीदी की है, शेयर्स हो, डिबेंचर हो, और अगर वो परचेस प्राइस से बिलो में उन्होंने सोल्ड सेल किए हैं तो वो सेल क्यों किए, कैसे हुआ, लॉस क्यों हुआ, क्यों आपने बिलो परचेस प्राइस बेचा यानी कि लॉस में बेचा, उसकी इंक्वायरी कर सकता है। क्या कंपनी ने लोन्स एंड एडवांसेस दिए, क्या उसको उन्होंने डिपॉजिट करके तो नहीं दिखाया है, मतलब यहाँ पे इंटरेस्ट का लॉस हो सकता है, तो इसलिए लोन्स एंड एडवांसेस अगर डिपॉजिट करके दिखाए हुए हैं या नहीं दिखाए हैं ये भी इंक्वायरी कर सकते हैं। कोई पर्सनल एक्सपेंसेस रेवेन्यू अकाउंट को तो चार्ज नहीं किया, यानी कि डायरेक्टर्स के हो, सीईओ, सीएफओ, ऑफिसर, एम्प्लॉय के पर्सनल एक्सपेंसेस कंपनी के पीएनएल में तो चार्ज नहीं हुए हैं, ओके। और जो शेयर्स जो अलॉट हुए हैं अदर देन कैश, हो सकता है कंपनी ने कोई लैंड खरीदी की है, कोई मशीनरी खरीदी की है, कोई प्रॉपर्टी खरीदी की है in the consideration of shares, तो शेयर्स कैश के बगैर किसी भी प्रकार से इशू नहीं हो सकते, लेकिन यहाँ पे कंपनी ने शेयर्स इशू करके वो प्रॉपर्टी खरीदी की है तो उसको बोलते हैं shares allotted for other than cash, तो उसका proper positioning books of accounts में दिखाया नहीं दिखाया है, इसका इंक्वायरी भी करेंगे। तो प्लीज बच्चों इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट मार्क करना, एग्जाम में बहुत बारी सवाल आया है that on the what are what is the right of the auditor to seek the information and explanation on particular matters. So this is the list that you have to remember. उसके बाद मैंने आपको और एक बात बोली थी ब्रांचेस के लिए, ठीक है। तो ब्रांचेस के लिए यहाँ पे देखो, यहाँ पे यस, तो ब्रांचेस के लिए मैंने आपको बताया था कि अगर मान लेते हैं ऑडिटर जिस कंपनी को ऑडिट कर रहा है, अगर उसके बहुत सारे ब्रांचेस अवेलेबल है, तो ब्रांचेस अगर है तो हो सकता है ऑडिटर उस ब्रांच का खुद ऑडिट करता हो, या फिर उस ब्रांचेस के ऑडिटर कोई और ऑडिटर है जो उस ब्रांचेस के ऑडिट कर रहा है। अब यहाँ पे अगर वो खुद ऑडिट कर रहा है तो has a right to visit the branches, लेकिन अगर कोई दूसरा ऑडिटर उस ब्रांचेस के ऑडिट कर रहा है तो auditor has a right to get the audit report and the information from that branch auditor for the purpose of completing the company as a whole. तो उस ब्रांचेस के ऑडिटर से इंफॉर्मेशन, उस ब्रांचेस के ऑडिट रिपोर्ट लेके वो अपने रिपोर्ट में क्या करेगा, कंसोलिडेट कर सकता है। साथ साथ हम लोग अभी देखेंगे कि ड्यूटीज क्या क्या होते हैं। तो ड्यूटी, पहला ड्यूटी उसने रिपोर्ट करना है। हाँ, रिपोर्ट में भी ये जो तीन पॉइंट है ये आपने याद रखने हैं, ठीक है ना। अब रिपोर्ट में वो कौन कौन से पॉइंट स्टेट करेगा ये भी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करना। तो what is the duty, right हो खत्म हो गया, अभी ड्यूटीज देखते हैं। तो पहला ड्यूटी है ऑडिटर का, रिपोर्ट में वो लिखेगा whether he has sought and obtained all the information and explanation. Audit report अगर देखोगे CA Inter Audit में एस ए सेवन हंड्रेड में ऑडिट रिपोर्ट देखते हैं तो ऑडिट रिपोर्ट के फॉर्मेट में आप किसी भी कंपनी का ऑडिट रिपोर्ट उठा के देखो, आपको ये पॉइंट जरूर दिखेगा। तो क्या ऑडिटर ने सारी इंफॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशन लिया हुआ है, which is very important for the purpose of audit, तो वो, वो ऑडिट रिपोर्ट में लिखेगा मिला है या नहीं मिला है। उसके बाद whether the proper books of accounts has been kept, section number, section number 128। सो 128 के मुताबिक प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट्स रखे नहीं रखे हैं और कंपनी के जो बैलेंस शीट पी एंड एल है वो are in agreement with the underlying record, जो भी वाउचर बुक्स ऑफ अकाउंट जो बनाए हैं उसके ऊपर ही उन्हें बैलेंस शीट पी एंड एल बनाया है। ये तीन बातें ऑडिटर के रिपोर्ट में तीन बातें होनी चाहिए, एडवर्स हो पॉजिटिव हो, ऑडिटर ने इसके ऊपर रिपोर्ट करना है, तो याद रखेंगे। हाँ, अगर मान लेते हैं कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है और उसके आप ऑडिटर हो तो आपने जो Audit रिपोर्ट है वो किसको किसको देना है, आपने Audit रिपोर्ट देना है किसको, कंपनी को देना है, आरओसी को देना है, साथ साथ कैग को आप अपना Audit रिपोर्ट सबमिट करेंगे। कैग क्या करता है, अपना Audit रिपोर्ट लेके वो Audit रिपोर्ट ऊपर पार्लियामेंट में भेज देता है for the purpose of consideration, ठीक है। तो आप अपना Audit रिपोर्ट किसको देंगे, कंपनी को, आरओसी को और कैग को दे देंगे, ठीक है। जैसे ही कैग के पास Audit रिपोर्ट चला जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट करता हूं, ये भी एग्जामिनेशन में रिटेल में आता है। देखो छोटी सी बात है लेकिन रिटेल में सवाल आते हैं इसके ऊपर। The controller and auditor of India shall within 60 days of the receipt, तो जैसे आपने Audit खत्म करके Audit रिपोर्ट कैग को सबमिट कर लिया, he may conduct the supplementary audit, very important supplementary audit, इसको थोड़ा याद करना बच्चों। तो he may conduct what, supplementary audit and comment upon और सप्लीमेंट सच Audit रिपोर्ट, ठीक है। और एक दूसरी बात है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, The Comptroller and Auditor General of India may cause test audit to be conducted on the accounts of the company. तो यहाँ पे दो पॉइंट आपने याद रखने हैं, एक तो पॉइंट हो गया आपका सप्लीमेंट्री Audit का और एक बात होगी कौन सी बोलो, टेस्ट Audit की, ठीक है ना। ये दोनों पॉइंट आपने याद रखने हैं बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओह my God, ये क्या हो गया, एक मस्त कलर लेते हैं, यस। सो दो पॉइंट है, एक तो right to conduct the supplementary audit और right to conduct the test audit. तो जैसे ही ऑडिटर ने, हमने कैग को Audit रिपोर्ट सबमिट किया, कैग के पास अगले 60 दिन में दो राइट है, एक तो सप्लीमेंट्री Audit करवा के लेगा या फिर टेस्ट Audit करवा के लेगा। What is supplementary audit? Auditor को, कैग को लगता है कि जो Audit हुआ है वो सही ढंग से नहीं हुआ है, कुछ और Audit करना जरूरी है, कुछ और तहकीकात करना जरूरी है, तो कैग हमको ही अपॉइंट कर सकता है सप्लीमेंट्री Audit के लिए, या फिर कैग हमको छोड़ के किसी और ऑडिटर को भी अपॉइंट कर सकता है for doing the supplementary audit if it is not satisfied by the audit. या फिर ऑडिटर, अगर ऑडिटर सीएजी को लगा कि टेस्ट Audit करवा के लिए, यानी पर्टिकुलर चीज का, जैसे परचेस का हो, फिक्स्ड असेट का हो, इन्वेंटरी का हो, इसका एक टेस्ट Audit करवा के लिए, तो वो टेस्ट Audit भी करवा के ले सकता है। और उसके बाद वो मेन Audit, सप्लीमेंट्री Audit और टेस्ट Audit का रिपोर्ट किसको देगा, पार्लियामेंट के पास सबमिट करेगा। ये चीज आप जर, आपने जरूर याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद लायबिलिटी पे डैमेज हमने ऊपर देख लिया, ब्रांच Audit हमने खत्म कर लिया, fraud reporting, yes, section number 143 sub section, section 143 sub section, yes, आप मुझको जरूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डालेंगे कि मैं फ्रॉड का रिपोर्टिंग कौन से सेक्शन में करता हूं। सेक्शन नंबर 143 सब सेक्शन कुछ तो है, ठीक है ना, यहाँ पे फ्रॉड का रिपोर्टिंग होता है। अभी फ्रॉड का रिपोर्टिंग किस प्रकार से होता है, ठीक है ना। अगर आपका फ्रॉड 1 करोड़ या फिर आपका फ्रॉड एक करोड़ से ज्यादा है, ठीक है। मतलब आप जिस कंपनी का Audit कर रहे हो उस कंपनी के, उस कंपनी में आपको फ्रॉड नजर आता है और वो फ्रॉड के अमाउंट अगर एक करोड़ से कम है, अगर एक करोड़ से कम है तो आपने उस फ्रॉड का रिपोर्टिंग करना है अगले दो दिन के अंदर, यानी कि अगले दो दिन जब से आपको फ्रॉड नजर आया या फिर आपको लगता है कि फ्रॉड हो सकता है तो अपने अगले दो दिन के अंदर उसका रिपोर्टिंग करना है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या फिर Audit कमेटी अंडर सेक्शन 177। अगर ये फ्रॉड की अमाउंट एक करोड़ या फिर उससे ज्यादा है तो आप अगले दो दिन के अंदर रिपोर्ट करेंगे किसको, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को, साथ साथ Audit कमेटी को, और अगले 45 डेज तक वेट करोगे फॉर गेटिंग द रिप्लाई। जैसे ही रिप्लाई आता है या फिर रिप्लाई नहीं आया 45 डेज तक, तो आपने क्या करना है, अगले 15 दिन में उसको रिपोर्ट करना है सेंट्रल गवर्नमेंट को। अब सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। अब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स मतलब किसको, secretary of ministry of corporate affairs. ये भेजना है अपने स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से। ये रिपोर्टिंग होना चाहिए on the letter head of the auditor, जिसके ऊपर आपका फोन नंबर, ईमेल आईडी और फोन नंबर नहीं है तो मोबाइल नंबर भी होने चाहिए, कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स होने चाहिए। साथ साथ उसके ऊपर आपका मेंबरशिप नंबर होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। और फ्रॉड का जो रिपोर्टिंग हो रहा है वो कैसा होना चाहिए, nature of fraud, approximate amount involve in the fraud और parties involve in the fraud. और अगर बोर्ड से कुछ आपको रिप्लाई आया हुआ है तो वो रिप्लाई भी आप उसमें लिख करके किसको भेजेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट को, यानी कि मिनिस्टर ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को भेज देंगे। ये हो गया फ्रॉड का रिपोर्टिंग। सेक्शन नंबर 143 क्या चीजें आप मुझको बताएंगे, ठीक है, यस। तो यहाँ पे खत्म हुआ अपना again chapter that is audit and auditors. अगर कुछ अभी भी डाउट आपके बचे हुए इस चैप्टर में से तो प्लीज आप मुझको कमेंट बॉक्स में अपने डाउट्स पूछ सकते हो या फिर डायरेक्टली मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 9921458345, ठीक है। तो यहाँ पे आप मुझको क्या कर सकते हैं, डाउट्स पूछ सकते हैं, मुझको व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन भी छोड़ा हुआ है। और अगर आपको ग्रुप ज्वाइन करना है Telegram, जहाँ पे रेगुलर अपडेट्स आते हैं, तो मेरे ग्रुप पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे छोड़ दिया है। हाँ, और don't forget to watch the earlier video of the revision which I have told you at the start of the lecture. Okay, so I hope आपको आज का रिवीजन क्लियर है, थोरोली डिटेल में हमने रिवाइज कर लिया है। And all the very best for the preparation of this chapter. Wait for the next chapter revision in the next video. Till then, bye bye, love you all.